Hello everybody, welcome to Magnet Brains. This is Shweta Thakur, your social science educator. Magnet Brains एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां किंडरगार्टन से लेके क्लास ट्वेल्थ तक के सभी वीडियो कोर्सेज प्रोवाइड करवाए जाते हैं, that to be free of cost. We also provide you CBSE and other state board like UP, Bihar, MP, Rajasthan और दिल्ली बोर्ड के fully organized courses with daily practice paper. And हमारे पास ई बुक्स और E-Notes की फैसिलिटी भी अवेलेबल है, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। और आज हम क्लास 10th Economics का बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर, जो फर्स्ट चैप्टर है development, पढ़ने वाले हैं, राइट। हम स्टार्ट करेंगे Economics का जो चैप्टर नंबर वन है development, और हम देखेंगे उसका chapter overview. ये एक बहुत प्यारा सा चैप्टर है जिसमें कंट्री की development के बारे में बात की गई है। Development क्या होती है, उसका क्या मतलब होता है, उसके डिफरेंट एस्पेक्ट्स क्या होते हैं, उन सब के बारे में हम बात करेंगे इस चैप्टर में। तो सबसे पहले टॉपिक्स टू बी कवर्ड की बात देखें तो सबसे पहले देखेंगे हम एक इंट्रोडक्शन, अंडरस्टैंडिंग development, राइट, कि भाई development क्या होता है। सबसे पहला क्वेश्चन तो क्या है कि development क्या है, जिसके बारे में चैप्टर है, और डिफरेंट डिफरेंट पर्सन्स के लिए क्या डिफरेंट डिफरेंट जो है development का मतलब होता है। देखिए सबके लिए development एक जैसी नहीं होती है, किसी के लिए अलग होगी, किसी के लिए अलग होगी। एक रिच फार्मर के लिए development का मतलब अलग होगा, एक जो लैंडलेस, जो लेबर है उसके लिए development का मतलब अलग होगा। अगर हम बात करें development एक अम्ब्रेला टर्म है, development जो है is a umbrella term, right. और ये किस चीज से लिंक है? It is linked with the desire to improve present condition, ठीक है। प्रेजेंट कंडीशन को कैसे इंप्रूव किया जाए। अगर हम कंट्री की बात करें, राइट, अगर हम कंट्री की बात करें, हम देखेंगे कि development एक अम्ब्रेला टर्म है, राइट। और अगर बात करें ये लिंक करती है किससे, desire to improve the present condition, to improve the condition, कौन सी? Present condition, right. Present condition को किस तरीके से इंप्रूव किया जाए ये हम देखेंगे इस चैप्टर में। किस तरीके से अगर कंट्री में अभी हो रहा है, किस तरीके से कंट्री की जो प्रेजेंट कंडीशन है उसको अच्छे से इंप्रूव किया जा सकता है, वही तो उसके लिए development होगी, तो कैसे किया जा सकता है। अगर हम देखें गुड गवर्नेंस से, अच्छी सरकार होगी तो अच्छी पॉलिसीज आएगी, ठीक है। अगर पॉवर्टी को रिड्यूस किया जाए, गरीबी मिटाई जाए, कम की जाए, राइट, तो क्या होगा, इकोनॉमिक development की जाए, इलिटरेसी को खत्म किया जाए, ठीक है। तो अगर हम लोग बात करें development एक अम्ब्रेला टर्म है, इसका एक ब्रॉडर मीनिंग है, और ये जो है अगर सिंपल टर्म में हम देखें, it is limited with the desire, ठीक है, to improve present condition. Present condition को इम्प्रूव किया जाए। कैसे करेंगे? अगर कंट्री के अकॉर्डिंग देखें तो गुड गवर्नेंस के थ्रू, रिड्यूसिंग पॉवर्टी जो है गरीबी को दूर कर कम करके, इकोनॉमिक development और इलिटरेसी को कम करके, राइट। तो अगर हम लोग देखें तो हम देखेंगे इंट्रोडक्शन में कि development क्या है, एक कंट्री के लिए development का मतलब क्या होता है, आपकी लाइफ में development का मतलब क्या है और डिफरेंट डिफरेंट लोगों के लिए development का मतलब डिफरेंट क्यों होता है, तो वो आएगा आपका इंट्रोडक्शन में। फिर देखेंगे इनकम एंड अदर गोल्स के बारे में हम लोग बात करेंगे और फिर बात करेंगे हम नेशनल development के बारे में, राइट। उसके बाद आएगा हमारा इनकम एंड अदर क्राइटेरिया। कौन कौन से क्राइटेरिया है इनकम के अलावा जो हम देखते हैं किसी कंट्री के। अब सिर्फ और सिर्फ इनकम ही थोड़ी है कि हाँ भाई किसी कंट्री के पास पैसा है और उनके पास जो है अच्छा हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, हेल्थ पे ज़्यादा नहीं लगा रहे, सिर्फ और सिर्फ पैसे पे है, लाइक पैसा बहुत है, ठीक है, इनकम बहुत है। हम कंपेयर भी करेंगे, जैसे इनकम बहुत है लेकिन बाकी बेसिक फैसिलिटीज़ नहीं दिख रही हैं, राइट, वहाँ पे जो है हेल्थ फैसिलिटीज़ अच्छी नहीं है, एजुकेशनल एजुकेशन की फैसिलिटी अच्छी नहीं है, तो क्या आप उसे डेवलप बोलेंगे वो हम देखेंगे, राइट। क्या हम उसे development बोलेंगे? सिर्फ इनकम इनकम जो है वो सही है, हेल्थ अच्छी नहीं है, हेल्थ फैसिलिटीज़ नहीं है, एजुकेशनल फैसिलिटीज़ नहीं है, तो क्या हम उसको जो है development बोलेंगे? तो यहाँ देखेंगे income and other criteria, right. उसके बाद पब्लिक फैसिलिटीज़, पब्लिक फैसिलिटीज़ क्या हमारे हॉस्पिटल्स हो गए, ठीक है, आपके स्कूल्स हो गए, जो गवर्नमेंट की फैसिलिटीज़ होती है हमें, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम्स हो गए, तो जो पब्लिक हेल्थ फैसिलिटीज़ होती है हम उनके बारे में डिस्कस करेंगे, राइट। वो हमारी लाइफ के लिए कितनी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है उनके बारे में डिस्कस करेंगे। फिर उसके बाद आएगा एक कॉन्सेप्ट सस्टेनेबिलिटी ऑफ development, जिसे सस्टेनेबल development भी बोलते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट टर्म।
ये आपको जो है सस्टेनेबिलिटी ऑफ development जो है ये आपका Resources and Development जो फर्स्ट चैप्टर है उसमें भी है। अगर हम बात करें सस्टेनेबल development तो इस तरीके की development जो आज की नीड्स को तो पूरा करे और फ्यूचर जनरेशन की नीड्स को भी ध्यान में रखते हुए, राइट, तो वो होगी आपकी सस्टेनेबल development. तो उस कॉन्सेप्ट को भी अच्छे से पढ़ेंगे। फिर उसके बाद आएंगे हमारे ncert solutions, right. Chapter complete होने के बाद हम डिस्कस करेंगे हमारे ncert सॉल्यूशन। फिर आएंगे हमारे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। फिर चैप्टर से रिलेटेड जितने भी एमसीक्यूज हैं उनको डिस्कस करेंगे। उसके बाद आएंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो इस चैप्टर से रिलेटेड है, वो सारे क्वेश्चन जो है एमआईक्यूज वो डिस्कस किए जाएंगे और फिर कंप्लीट चैप्टर रिवीजन जो है वो किया जाएगा। और इस तरीके से हम कंप्लीट करेंगे क्या हमारा development chapter, राइट, जो economics का बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, राइट। तो इससे आपका जो है chapter overview कंप्लीट होता है। आप हमारी वीडियोस को देख सकते हैं कहाँ कहाँ पर, यूट्यूब पर एंड हमारी ऑफिशियल वेबसाइट www.magnetbrains.com पर आप हमें फॉलो कर सकते हैं। YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, Telegram and WhatsApp पर हमारे पास E-Notes एंड ई बुक्स की फैसिलिटी भी अवेलेबल है, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। टॉप कोर्सेज की अगर हम लोग बात करें, cbse, दिल्ली, बिहार, यूपी, एमपी और राजस्थान बोर्ड की क्लासेस जो है हमारे पास है। वैदिक मैथ्स की क्लासेस भी होती हैं, क्रैश कोर्स भी कराए जाते हैं और स्पोकन इंग्लिश की क्लासेस भी हो रही हैं, राइट। हमारे पास इंग्लिश और हिंदी दोनों मीडियम है। With this end of today's session, I hope you like this video. Don't forget to hit the like, share and subscribe button. See you all next time. Have a nice day.